अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Grift. क्या अनिशा को ख़तरे का एहसास होगा जब रूही की ज़बान पर दिल की बात आएगी या अनिशा उसे इग्नोर कर देगी? वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। फ्रेंड्स, आज रात की एपिसोड में हम देखेंगे कि यहाँ पर मूसा अपने दिल के हाथों मजबूर रूही से मिलने आता है, साथ ही उसके लिए गिफ्ट भी लाता है। रूही बहुत ही बुरे अंदाज से उसे पूछती है, यहाँ क्या करने आए हो? अब वो जो दिल के हाथों मजबूर है कह ही देता है, दिल के हाथों मजबूर आया हूँ, तुम्हें देखने आया हूँ। यहाँ पर वो थोड़ा सा रोमांटिक होने लगता है कि रूही उसको फ़ौरन पलट देती है, जाओ जाओ यहाँ से, मैं यहाँ अपनी अम्मा की जगह आई हूँ, तुम्हारे साथ मीठी मीठी बातें करने नहीं आई, बहुत काम है मुझे। ऐसे में मूसा मुस्कुराने लगता है और उसको कह देता है, ठीक है अभी तो जा रहा हूँ, लेकिन सुनो ना, रात को फ़ोन करूँगा, बात ज़रूर करना। अब रूही जो चाहती है कि उसको कोई देख ना ले, ऐसे में फ़ौरन वहाँ से भाग जाएगी और कहने लगी, अच्छा अच्छा ठीक है, अभी तो जाओ यहाँ से। रूही जब गिफ्ट लेकर अंदर पहुँचती है तो वहाँ पर अनीशा उसको देख लेती है और बाहर एक लड़के को भी। ऐसे में वो रूही से पूछ लेती है, हाँ सच बुआ बता रही थी तुम्हारी मंगनी हुई है और वो लड़का बहुत पसंद करता है ना तुम्हें, क्या यही वो लड़का था? ऐसे में रूही कह देती है, नहीं नहीं, मंगनी मेरी हुई तो थी लेकिन वो टूट गई थी, ऐसे में मैं उसको पसंद नहीं करती थी इसलिए। अब मुराद भी किचन के दरवाजे पर खड़ा इनकी बातें सुन रहा था, तो यहाँ पर अनीशा से पूछ देती है, ऐसा क्यों किया तुमने, क्या किसी और को पसंद करती हो? तो यहाँ पर जो वो मुराद की तरफ देख रही है, नज़रों से नज़रें मिला रही है, तो वो फ़ौरन ही बेख्याली में कह देती है, हाँ साहब जी को। अनीशा तो उसकी तरफ देखती रह जाती है, अनीशा पर तो सकता तारी हो जाता है। थोड़ी देर सकते में रहने के पूछती है, क्या कहा तुमने? तो रूही भी बात बदल देती है, मैंने कहा साहब जी, साहब जी को कुछ चाहिए होगा, वो देखिए वो खड़े हैं दरवाजे के पास। ऐसे में अनीशा का सारा ध्यान तो मुराद की तरफ चला जाएगा। यहाँ पर रूही बहुत ही चालाकी से बात को बदल देगी, लेकिन अनीशा जो कि मुराद को बेपनाह मोहब्बत करती है, वो इसकी इस बात को ऐसे ही नहीं जाने देगी। अकेले में सोचती है, अगर वाकई रूही ने मुराद को पसंद कर लिया और मुराद भी उन्हें पसंद करने लगे तो क्या होगा। वो सोचती है और बहुत परेशान है। अब वो बुआ का वेट करेगी, जैसे ही बुआ आए रूही को यहाँ से भेज दे, लेकिन जब तक बुआ आएगी बहुत देर हो चुकी होगी, क्योंकि मुराद भी तो अब उसमें इंटरेस्ट लेना स्टार्ट हो गया है। मुराद भी उसके बारे में सोचता है, उसको छूकर मुराद को भी अच्छा लगता है। रूही भी कोई वक्त नहीं जाने देती जब वो मुराद के करीब ना आए। ऐसे में मुराद अपने बेडरूम में बैठा है, वो जानती है अनीशा के साथ है। रूही को ज़रा भी अच्छा नहीं लगता इसलिए वो जाकर मेन स्विच ही बंद कर देती है ताकि लाइट ऑफ हो, मुराद आए और वो मुराद के करीब जा सके। और अब ऐसा ही होगा, जैसे ही लाइट बंद होगी मुराद बाहर आएगा और वो अंधेरे में ही मुराद के गले लग जाएगी, मुराद के करीब हो जाएगी। ऐसे में मुराद भी तो शैतानी शर से बच नहीं पाएगा, वो भी अब बहक ही जाएगा। ऐसे ये दोनों अब बार बार मौके ढूंढेंगे और बार बार अकेले में मिलेंगे। दूसरी तरफ इरफान, जिसे बहुत ही गुस्सा है कि रूही की मंगनी आहर मूसा से क्यों हो गई, ऐसे में वो मूसा की दुकान को आग लगा देता है। जो बात मूसा पर पहाड़ की तरह गिरी कि मैं रात को तो सारा कुछ ठीक तरह से बंद करके आया था, फिर दुकान और साथ ही सारे कपड़े कैसे जल गए, कैसे सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया। तो फ्रेंड्स, यही सब कुछ हम आज के एपिसोड में देखेंगे। आपको ये मेरी प्रिडिक्शन कैसी लगी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।